मकर राशि वालों, मई मास 2021 में चलना जरा संभल कर, अभी आपका समय खराब है। हर कदम सोच समझ विचार कर आगे बढ़ाना, लापरवाही करी तो फिर जिंदगी ही खराब है। नमस्कार मेरे दोस्तों, मेरे प्यारे मित्रों, आप सभी का हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं पंडित राजगुरु शर्मा आज आपको बताने वाला हूं कि मकर राशि के जातक और जातिकाओं का मई मास 2021 में कैसा रहने वाला है राशिफल। लेकिन मेरे प्यारे साथियों, यदि आपने अभी तक हमारे शब्द ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आने वाली हर सत्य भविष्यवाणियां और राशिफल समय समय पर देखने के लिए मिलता रहे। मित्रों, यदि आज हम मकर राशि के जातक और जातिकाओं के मई मास 2021 के राशिफल के बारे में बात करते हैं तो मई मास बहुत ही ज्यादा संकट भरा और संघर्ष भरा रहेगा। बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी मई मास 2021 में भाग दौड़। शनि की साढ़े साती के कारण कुछ काम बनेंगे तो कुछ काम बिगड़ेंगे। लंबी यात्राएं कष्ट भरी रहेंगी, इसलिए दूर की यात्राएं संभल कर करें, सावधानी से करें। मानसिक चिंताएं सताएंगी, पेट दर्द, जवर, जोड़ों के दर्द, सर की पीड़ा आदि रोगों से आपको परेशानी झेलनी होगी। नौकरी पेशा व्यक्तियों को ऑफिस में परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। सरकारी कर्मचारियों को भी विलंब के पश्चात नौकरी में पदोन्नति मिलेगी और जगह का परिवर्तन भी करना पड़ेगा। शत्रु आपके खिलाफ षड्यंत्र रचेंगे और आपको मानहानि पहुंचाने का प्रयास भी करेंगे। किसी अजनबी पर विश्वास करके आपको उससे धोखा मिल सकता है या वो आपको किसी न किसी कारण से चोट पहुंचा सकता है। सचेत रहना। मई मास 2021 में मकर राशि वालों के लिए ग्रह की चाल खास अच्छी नहीं रहने वाली है। समय को देखते हुए आगे कदम बढ़ाएं, लेकिन कोई कार्य बनता बनता भी आपका बिगड़ सकता है। कोर्ट कचहरी में कोई पुराना विवाद या मुकदमा नया मोड़ ले सकता है। पैसे के लेन देन में सावधानी बरतें, वरना बेकार का वाद विवाद भी बन सकता है। आयात निर्यात के साधनों में कोई खास लाभ नहीं होगा। गाड़ी वाहन देखकर चलाएं, चोट फेट लगने का डर है। और मई मास 2021 में किसी भी नए कार्य को अंजाम ना दें, वरना पैसा लगा हुआ डूब सकता है। विद्यार्थियों को शिक्षा में थोड़े परिश्रम करने के बाद ही अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे और मन चाहे कॉलेज में एडमिशन मिल पाएंगे।
लॉटरी, कमीशन, सट्टा बाजारों एवं प्रॉपर्टी डीलिंग में पैसा ना लगाएँ, क्योंकि हानि हो सकती है। ठेकेदारी रोज़मर्रा के कार्यों में कोताही ना बरतें समय समय पर अपना काम करते रहें। किराए ब्याज के कार्यों में खूब आमदनी बढ़ेगी, देश देशांतर से कोई अच्छा समाचार मिलेगा। अचानक ज़मीन, जायदाद, प्लॉट खरीदने या बेचने का मन भी बन सकता है। घर, परिवार, यारी, रिश्तेदारी में कोई मंगल कार्य होगा जिसमें आपको जाना पड़ सकता है। घर गृहस्थी की सामग्रियों में एवं वस्त्र आभूषण खरीदने में भी आपका धन खूब खर्च होगा। नए दोस्त बनाने से बचे, लेकिन पुराने मित्रों से मिला भेंट होगी, जिनसे आपको पूरा सहयोग भी मिलेगा। भाई बहनों के संबंध मधुर रहेंगे और साथ भी निभाएँगे। पारिवारिक संबंध मज़बूत बनेंगे, लेकिन पति और पत्नी एवं लव लाइफ में खटास और अनबन चलती रहेगी। शादी का योग बनते बनते टूट सकता है एवं शादी विवाह में रुकावटें भी आ सकती हैं। लेकिन यदि आप नए लव पार्टनर की तलाश में भटक रहे हैं तो आपको नया लव पार्टनर मिल सकता है, जिसके साथ आप आनंद भरा समय गुजारेंगे और एक दूसरे को कोई उपहार भेंट में देंगे, जिससे आपके प्रेम संबंध और भी घनिष्ठ और मज़बूत बनेंगे। संतान का सुख प्राप्त होगा। गीत, संगीत, गायन, वादन एवं खेल कूद व्यायाम में खूब मन लगेगा। लेखन प्रकाशन के कार्यों में भी खूब धन की बढ़ोतरी होगी। यदि आप इस मास किसी से पैसा ले रहे हैं या किसी बैंक से लोन लेने का प्रयास कर रहे हैं तो वो भी आपको मिल सकता है। धार्मिक कार्यों में एवं पूजा पाठ में काफ़ी आस्था बढ़ेगी और इस मास में आप किसी धार्मिक स्थल में भी पैसे का योगदान कर सकते हैं। कृषि भूमि काले पशुओं में एवं लोहा चमड़े के कार्यों में खूब धन का लाभ होगा। यदि आप कोई घर बनाना चाहते हैं, प्लॉट बनाना चाहते हैं, दुकान बनाना चाहते हैं इस मास में, तो उसमें भी बनते बनते रुकावटें आ सकती हैं। किसी पराई स्त्री या पराई पुरुष की वजह से आपको मानहानि उठानी पड़ सकती है। मकर राशि वालों, मई मास 2021 में थोड़ा संभल कर चलेंगे तो उतना ही आपको लाभ मिलेगा। बीड़ी, सिगरेट, शराब, तंबाकू जैसे नशीले पदार्थों का सेवन ना करें। बाज़ार में खुले पकवान, मिष्टान रखे ना खाएँ और गलत संगति के व्यक्तियों से दूर रहें। क्रोध, वाणी, आलस्य और अभिमान पर काबू रखें। नियमित व्यायाम और पूजा पाठ करते रहें। गौ माता, काले कुत्ते एवं पंछियों को दाना पानी डालते रहें, उनकी सेवा करते रहें। माता पिता, गुरु, बुज़ुर्गों का, साधु संतों का, ब्राह्मणों का भी सम्मान करें, बहन बेटियों का आदर करें और जितना हो सके अपने हाथों से दया दान पुण्य करते रहें और नियमित सुंदरकांड का पाठ भी जरूर करें। फिर देखना आपकी किस्मत का सितारा बुलंद होगा और आप जो चाहते हैं वो आपको मिलेगा। मकर राशि वाले मई मास में कुछ तारीखें आपके लिए कष्ट भरी रहेंगी, जैसे पाँच, दस, उन्नीस, इक्कीस और अट्ठाईस। इन तारीखों में मकर राशि वाले जातक जातिकाएं अपने समय को देखते हुए सावधानी से संयम के साथ समय को गुजारने का प्रयास करें। यदि कोई भाई बहन अपनी जन्म कुंडली हस्तक रेखा मस्तक रेखा दिखवाना चाहता है या अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहता है या फिर अपनी जन्म कुंडली के अशुभ ग्रह शांत कराना चाहता है या जीवन में कैसी भी समस्याओं को लेकर परेशान है, चाहे वो शादी में रुकावटें आ रही हो, पति पत्नी के रिश्तों में खटास चल रही हो या प्रेम संबंधों में अनबन रहती हो, बार बार धोखा मिलता हो या आप मेहनत करते करते कर्ज के नीचे डूब गए हैं और आपको सफलताएं नहीं मिल पा रही है, किसी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल पा रही है, देश देशांतर से कोई भी आपका सपना पूरा नहीं हो रहा है, कोई भी कार्य संपन्न नहीं हो रहा है या संतान का सुख प्राप्त नहीं हो रहा है या कोई शत्रु आपको गुप्त चोट पहुंचाता है तंत्र मंत्र विद्या से, तो कैसी भी समस्या यदि आपके जीवन में सता रही है आपको, तो आप तुरंत हमसे संपर्क करें, लेकिन इसकी फीस पहले पे की जाती है, तभी आपकी समस्याओं का निवारण विधि विधान से किया जाता है। तो दोस्तों, यहीं पर मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और आप सभी करता हूं नमस्कार। फिर मिलूंगा नई ऑडियो वीडियो के साथ। जब तक के लिए पंडित राजगुरु शर्मा का जय हिंद, जय भारत।